नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। ऐसा लग रहा है वो 80 साल के एंटी इंडिया एंटी हिंदू बूढ़े जॉर्ज सोरोस के पैसे के लिए विपक्ष के बीच काफी कंपटीशन चल रहा है। राहुल गांधी अमेरिका गए तो केजरीवाल ने अपनी चेली को लंदन भेज दिया और वहां दोनों ही एक काम कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी अमेरिका जा रहे हैं, उससे पहले वेस्टर्न मीडिया और वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर एक प्रोपेगेंडा कर दो कि हिंदुस्तान में सब कुछ ठीक नहीं है, कोई इकोनॉमिक प्रोग्रेस नहीं, वो यहां पे गरीबी है, भूखे मर रहे हैं लोग, रोज बलात्कार हो रहा है, रोज हिंसा भड़क रही है, वहां फासिज्म आ गया है, वहां पे प्रेस की कोई आजादी नहीं है। और इसी के तहत जिसके लिए जॉर्ज सोरोस ने 600 करोड़ रुपए 2024 के चुनाव से पहले खर्च करने का वादा किया था, क्या उसी के लिए यह सारा प्रपंच रचा जा रहा है? मैं बार-बार कहता हूं, ये Aam Aadmi Party, it's a gang of pathological liars. झूठ बोलने में और हिंदुस्तान को बदनाम करने में इन्हें इतना मजा आता है। दे ड्रॉ सैडिस्टिक प्लेजर कि चलो आज ऐसा झूठ बोला जाए और हिंदुस्तान को बदनाम किया जाए कि जिससे मजा आ जाए। ये इस तरह की जहनियत के लोग हैं। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में एक जगह भाषण देने के लिए गई, ये एक चोर के जेल जाने के बाद जो एजुकेशन मिनिस्टर बनी है atishi marlena, एक तो इनका प्रीडिसेसर चला गया घोटाला करके जेल के अंदर, और दूसरी कैम्ब्रिज में जाकर के भाषण दे रही है। टॉपिक क्या था? टॉपिक था India at 100 towards becoming a global leader. तो कैसे हिंदुस्तान 2047 तक में ग्लोबल लीडर बनेगा, टॉपिक ये था। भाषण देने के लिए बुलाया गया और शुरू हो गई मैडम रोना रोना। 4 मिनट के भाषण के बाद हिंदुस्तान को गालियां देने में ये सबसे आगे, और वो भी झूठे तर्क, झूठी दलीलें, जिसे सुन के वहां बैठे सारे लोगों के मन में ये आशंका पैदा हो जाए कि वाकई हिंदुस्तान इतना खराब हो गया।
क्योंकि बात तो वहां पे हिंदुस्तान कैसे ग्लोबल लीडर बनेगा इस पे करनी थी। आपने बता दिया कि ये तो पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, उससे भी बदतर गर्त में चला गया है ये मुल्क। वाकई पहले सुनिए वो क्या कह रही है। उन्होंने शुरुआत की इससे, we are often told that India's GDP has now crossed the trillion dollar mark. We are told that India is the fastest G20 economy and many other such pieces of information. But the reality is far more worrying and underwhelming from that. भाई ये बताओ कि क्या है इसमें झूठ? अगर ये झूठ है, ये दावा गलत है, तुम अपने आंकड़े बताओ कि इंडिया की इकोनॉमी जो है वो कितने की है। यह भी बताओ कि जी ट्वेंटी के जितने भी मुल्क हैं उसके तुमको नाम भी मालूम है कि इसमें कौन-कौन से देश हैं, और अगर मालूम है तो बताओ कि कौन सा ऐसा मुल्क है जो हिंदुस्तान से ज्यादा तेजी से प्रगति कर रहा है। इसका जवाब नहीं है। वी आर टोल्ड. कौन बताता है? जेएनयू के घसे पिटे प्रोफेसर से या सड़क छाप नेताओं से, पान के दुकान से तुम हिंदुस्तान की इकोनॉमी का स्टैटिस्टिक्स उठाओगे तो यही बकवास करोगे जाके। We are told. अब वो रियलिटी बता रही है मैडम, क्या कह रही है? But the reality is far more worrying and overwhelming from that. I think a better indicator is the Human Development Index. India ranks 132 out of 191. This is India at 75. While India seeks happiness, believing that it is better off than its neighbors, countries such as Sri Lanka, Bhutan, Pakistan are supposedly ranked higher in the Human Development Index. Pakistan बेहतर है, श्रीलंका भी बेहतर है। वाह, पाकिस्तान और श्रीलंका बनाना चाहते हो? पाकिस्तान और श्रीलंका बताना चाहते हो? कम से कम कॉमन सेंस भी तो रखना चाहिए झूठ बोलते समय। श्रीलंका की क्या हालत है दुनिया के सामने नहीं मालूम है, पाकिस्तान की क्या हालत हो रही है दुनिया को पता नहीं है। वी आर टोल्ड, और ये रियलिटी बताने के लिए पहुंच गई। तो आप ये समझिए कि atishi marlena और उसका सरदार, ये जो पैथोलॉजिकल लायर है, ये हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल दिन भर कितनी झूठे बोलता है। आप इंटरनेशनल ऑडियंस के सामने जाकर तमाम मीडियम, अब होगा क्या कि दिल्ली के एजुकेशन मिनिस्टर ये कह रही है कि भाई जो हिंदुस्तान इकोनॉमी जो है वो पाकिस्तान और श्रीलंका से बदतर है। जिस एचडीआई इंडेक्स, जिस रिपोर्ट, जिस यूएनडीपी की रिपोर्ट को वो कोट कर रही है, उसको ढंग से पढ़ लिया होता। लेकिन पढ़ना लिखना किसको है? पढ़ना लिखना किसको है? राजनीति चमकानी है तो कुछ भी बकवास करना है। उस रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ है? UNDP pointed out that India's HDI value is higher than the average human development in South Asia. UNDP also praised India for lifting 27 crore people out of the multidimensional poverty and providing access to affordable clean energy, water and sanitation. उसी रिपोर्ट में लिखा हुआ है, लेकिन आपको तो गाली देना है, कोई रैशनल व्यू तो रखना नहीं है। मोदी सरकार से तुमको दिक्कत है, कोई बात नहीं, प्रधानमंत्री की बुराई करके आओ, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे टेक्निकली वो भी नहीं करना चाहिए विदेश की धरती पे, लेकिन अगर फिर भी इतने बेशरम हो तो प्रधानमंत्री के ऊपर हमला करो, कोई दिक्कत नहीं है। आप देश के बारे में खराब बोल के आओगे। आगे उन्होंने क्या कहा, अब अगला पैतरास देखिए। We are told that India has the largest number of billionaires, which went from 102 to 166 between 2020 and 2022. But there is another figure which grew from 2020 to 2022. That is the number of hungry people in the country. That is those who do not have enough food. And the number is from the same period when the number of billionaires were going up. It, the number of hungry people went from 19 crores to 35 crore. India is the second largest producer of the food in the world, and yet it is the country where the largest number of people are malnourished. रात में भूखे सोते हैं कितने? 35 करोड़ लोग। कहां से लाया है भैया आंकड़ा? एचडीआई इंडेक्स तो तुमने यूएनडीपी की रिपोर्ट इसके बारे में बताया तुमने। ये 35 करोड़ लोग हिंदुस्तान में भूखे हैं, वो रात में भूखा सोते हैं। ये बकवास तुमने उठाया कहां से? मैंने बहुत जगह रिसर्च किया, कहीं नहीं मिला, एक जगह मिला। एक कोई ऑक्सफैम इंडिया नाम का कोई एनजीओ है, वो रिसर्च नहीं करता, वो अपने आप को बताता है कि हम एक आंदोलन हैं, आंदोलन जीवियों को पैसा देने वाला। मोदी सरकार ने ताला बंद करवा दिया है इसको। क्यों? क्योंकि फंड को लेकर घपला हो रहा था। सौ सौ करोड़ रुपए एक एक साल में आ रहे थे इसके पास। यह दलालों का जो जत्था है, बहुत इन लोगों ने छाती पीटा। सरकार ने कहा जरा जो सरकारी जो कानून है एफसीआरए का, उसके तहत जरा सा अकाउंटेबल बनो। भाग गए मैदान छोड़ के ये लोग। सौ करोड़ रुपया आ रहा था और पैसे कहां खर्च हो रहे थे? इसी तरह के दलालों को पैदा करने में। ये दलाल पत्रकारों का जत्था, ये सीए प्रोटेस्ट, ये ऑक्सफैम को पैसा कहां से आ रहा है? विदेश से। तो आप विदेश से पैसा लाओ और हिंदुस्तान में उपद्रवियों को, टेररिस्टों को, नक्सलाइट्स को आप पैसे बांटो, और जब कार्रवाई होती है तो छाती पीटते हो और करते क्या हो, काम तुम्हारा क्या है, धंधा क्या है, ऐसी ऐसी रिपोर्ट बना देना। पैंतीस करोड़ लोग जो भूखे सोते हैं, रात में भूखे सो जाते हैं। अच्छा, तो ये बताओ, ये जो करोड़ों घरों को अनाज दिया जा रहा है, ये ऑक्सफैम के ऑफिस में जमा हो रहा है क्या? इतने लोगों को जो अनाज हर जगह बांटा जा रहा है, कुछ राज्य सरकार अपनी तरफ से भी कर रही है, कुछ केंद्र सरकार की तरफ से भी हो रहा है, अभी कांग्रेस पार्टी भी बहुत जगह बांट रही है, छत्तीसगढ़ में बांट रही है, तो आप जाकर के बाहर जाकर क्या बोलोगे कि वी आर टोल्ड कि इतने सारे बिलियनर्स हो गए, लेकिन हकीकत यह है कि पैंतीस करोड़ लोग भूखे सोते हैं रात में। कुछ शर्म करो, कुछ शर्म करो। राजनीति इतनी गंदी मत कर दो कि लोग तुम्हारे को देख के घृणा महसूस करने लग जाएं। बोलना था क्या, बोल के आगे क्या। तीन चार आंकड़े जो अखबार में छपे हुए हैं, Aam Aadmi Party का कोई भी चट्टा बट्टा, कोई भी लीडर इन आंकड़ों को गलत साबित कर दे तो atishi की बात सही, और अगर आंकड़े को गलत साबित नहीं कर सकते तो इन लोगों को पब्लिकली माफी मांगनी चाहिए कि हमसे गलती हुई, हमने देश में के बाहर जाकर के हिंदुस्तान को बदनाम किया। क्या यह सच नहीं है कि जब से मोदी सरकार आई है तब से जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो 500 बिलियन डॉलर का हुआ है? यहीं पे पेच है। ये जो विदेशी फंड हिंदुस्तान में जो इन्वेस्टमेंट आ रहा है ये कैसे रुके? यही तो चीन पाकिस्तान चाहता है और उसी के ये दलाल बने हुए हैं।
कि डेमोक्रेसी मर गई तो यहाँ फ्रीडम नहीं है, तो यहाँ वो नहीं है, यहाँ भूख है, यहाँ कुछ नहीं है, यहाँ एजुकेशन नहीं है, यहाँ स्कूल नहीं है, हम सिर्फ करने वाले लोग हैं, हम हैं दलाल बड़े। जॉर्ज सोरोस साहब हमको पैसे देना, ये ऑक्सफॉर्म वालों को बोलो कि पहले जिस तरीके से पैसे हमें आंदोलन के लिए दिया जाता था केजरीवाल को, उसको भी जारी रखे। चुनाव का समय आ गया है, पैसे बहुत लगते हैं चुनाव खर्च के लिए। क्या ये सही नहीं है कि पिछले नौ साल में जीडीपी जो टोटल ग्रोथ हुआ है वो 63% है? तो अकल के अंधों को यह नजर नहीं आएगा। यह भी नजर नहीं आएगा कि पर कैपिटा इनकम पर पर्सन माने एवरेज आय लोगों का उसमें इजाफा हुआ है 43%, 47%। 2014 में जो पर कैपिटा जीडीपी था इस देश का वो अठहत्तर हजार तीन सौ अड़तालीस रुपए और 2022 में यह बढ़ के एक लाख पंद्रह हजार चार सौ नब्बे। इस आंकड़े को काट के दिखाओ तब तो बात तुम्हारी सही, नहीं तो माफी मांगो। हर चीज में हिंदुस्तान आगे बढ़ रहा है। इनकी दिक्कत यह है कि वो हिंदुस्तान को नीचा दिखा करके चुनाव जीतना चाहते हैं। यही सबसे बड़ी समस्या है। राहुल गांधी तो अकलमंद नहीं है, उसको जो चिट दे दिया जाता है, जो कह दिया जाता है वो बोल देता है। atishi marlena तो पढ़ी लिखी है, लेकिन ऐसी पढ़ाई का क्या फायदा कि जब तुमको अपने ही देश के खिलाफ बोलने के लिए मजबूर होना पड़ता है। ये राजनीति इतनी गंदी चीज है, अच्छे अच्छे लोगों को पागल बना देती है, लेकिन उस पार्टी का क्या होगा जिसका सरदार ही पागल बनाने की फैक्ट्री चला रहा हो, पब्लिक को बेवकूफ बनाने की फैक्ट्री चला रहा हो, दिन रात झूठ के आधार पे अपनी राजनीति को चमकाता रहता हो। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।